साथियों एक समय था है जब भारत दुनिया के सबसे समर्द और वैबवशाली राष्ट्रों में गिना जाता था भारत के नगरों से लेकर महलों तक भारत के मंदिरों से लेकर मुर्तियों तक भारत का वास्तू भारत की विशेजग्यता का उद्गोश करता था सिंदू सब्विता के नगर नियोजन से लेकर मौर्य कानिन स्थब्ब और स्थुपों तक चोल शासकों के बनाएं भव्य मंदिरों से लेकर जलाशयों और बड़े बांधों तक भारत का कौशल विश्व भर से आने वाली आत्रियों को हैरान कर देता था लेकिन सेकडो साल की गुलामी ने हम से हमारे गौरव छीन लिया एक ऐसा भी समय आ गया जब हम दूसरे देशों में हुए निर्मान को देखकर मुग्द होने लग गए 21 वी सदी का नया भारत बुलंद होसले से बरा हुआ भारत अब गुलामी की उस सोच को पीछे छोड़ रहा है आज भारत प्राचीन कला के उस गवरोशाली धारा को एक बार फीर अपनी तरफ मोड रहा है और संसत की ये नई इमारत इस प्रयास का जीवन्त प्रतीक बनी है आज नए संसत भवन को देखकर हर भारतिय गवरों से भरा हुआ है इस भवन में दिरासत भी है वास्तु भी है इसमें कला भी है कौशल भी है कि इसमें संस्कृती भी है और संविधान के स्वर भी है आप देख रहे हैं कि लोग सभा का आमत्रिक हिस्सा यहां भी देखिए यहां भी देखिए राष्ट्य पच्छी मोर पर आधारी थैं राज सभा का आंत्रिक हिस्सा राष्ट्य फूल कमल पर आधारी थैं और संसत के प्रांगन में हमारा रास्त्य व्रुक्ष बर्गद भी है हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों की जो विवितता है इस दय भवन ने उन सब को समाहित किया है इसमें राजस्थान से लाए गए ग्रिनाइट और बल्वा पत्थर लगाए गए यह जो लकड़ी का काम आप देख रहे हैं न वह महराश्टर से आई हैं यूपी में बदोही के कार्योगरों ने इसके लिए अपने हाथ से कालिनों को बूना है एक तरह से इस भावन के कण कण में हमें एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना के दर्शन हुए झाल